Good morning all of you. सारे के सारे साथियों को नमस्कार, सभी को राधे राधे। स्वागत है आपका एक बार फिर से सोशियोलॉजी की दुनिया में। कैसे हो सबके सब? बहुत अच्छे हो ना? और अपनी पढ़ाई जो है वो अच्छे से कर रहे हो। तो आज की क्लास में जो सोशियोलॉजी की जो फैमिली वाली यूनिट है उसके अंदर सबसे लास्ट का जो एक छोटा सा टॉपिक बचा हुआ था जिसका नाम है MARRIAGE, MARRIAGE के टाइप, ठीक है। तो ये एक टॉपिक बचा हुआ है अपना, तो इस क्लास में अपन कवर कर लेते हैं। क्या? MARRIAGE, क्या नाम है अपने टॉपिक का? MARRIAGE। MARRIAGE यानी कि आप सबको पता है किसको बोलते हो, विवाह है, ठीक है। MARRIAGE आज की क्लास में अपन पढ़ने वाले हैं MARRIAGE क्या होती है और MARRIAGE के टाइप क्या-क्या होते हैं, यानी कि कितने प्रकार की MARRIAGE होती है, ठीक है। तो आज की क्लास में अपन ये टॉपिक पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले अपन देखते हैं कि MARRIAGE क्या होती है। क्या MARRIAGE का इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन यानी कि इसका अपन जनरल, इसका इसके बारे में जनरली पढ़ते हैं कि इसका इंट्रोडक्शन क्या होता है MARRIAGE का। तो MARRIAGE क्या है? MARRIAGE is one of the universal social institution. MARRIAGE क्या है? MARRIAGE एक यूनिवर्सल यानी कि सार्वभौमिक, कैसी? सार्वभौमिक सोशल इंस्टीट्यूशन यानी कि एक सामाजिक संस्था है। MARRIAGE क्या होती है? MARRIAGE एक सार्वभौमिक सामाजिक संस्था है। MARRIAGE क्या है? MARRIAGE एक यूनिवर्सल क्या है? सोशल इंस्टीट्यूशन है। ऐसे नहीं है कि आपकी MARRIAGE सिर्फ इंडिया में ही होती है। हाँ, MARRIAGE का प्रकार और MARRIAGE जो है वो अलग-अलग तरीके से हो सकती है, बट MARRIAGE जो है हर जगह होती है। ऐसे नहीं है MARRIAGE सिर्फ एक जगह ही होती है, पूरी विश्व के अंदर MARRIAGE क्या है, होती है। It is established by the human society to control and regulate the sex life of a human. और ये क्या किया जाता है, जो ह्यूमन होते हैं, जो मनुष्य होते हैं, उनके द्वारा की जाती है MARRIAGE। किसके लिए भाई MARRIAGE क्यों कर रहे हो आप? MARRIAGE का उद्देश्य क्या है? To control and regulate the sex life of human. जो इंसान जो होते हैं उनकी जो सेक्सुअल लाइफ होती है उसको कंट्रोल और रेगुलेट करने के लिए क्या की जाती है? MARRIAGE की जाती है।
अपन ने पढ़ा था एक फैमिली है, उसकी जो नीड होती है कि उसको सेक्सुअल लाइफ का भी रेगुलेशन करना होता है। तो सेक्सुअल लाइफ की रेगुलेशन में अपन ये देखते हैं कि जैसे सेक्सुअल लाइफ की रेगुलेशन के लिए क्या करते हैं, MARRIAGE करते हैं। तो सेक्सुअल रिलेशन, सेक्सुअल जो लाइफ होती है वो भी एक क्या है, इंसान की फिजियोलॉजिकल नीड के अंदर आती है। तो उसको रेगुलेट करने के लिए क्या की जाती है, MARRIAGE की जाती है। It is closely connected with the institution of family. जो फैमिली अपन ने पहले पढ़ा था कि फैमिली एक सोशल यूनिट होती है। क्या होती है? फैमिली जो है आपकी वो एक सोशल यूनिट होती है। और MARRIAGE क्या है? MARRIAGE जो है आपके वो इससे क्लोजली कनेक्टेड होती है। शादी क्या है? MARRIAGE इससे क्लोज, जो फैमिली एक सोशल यूनिट है इससे क्लोजली रिलेटेड होती है। आप सबको पता है अगर शादी होगी तभी फैमिली बनेगी। तो इसके अंदर ये है कि MARRIAGE एक क्या है, यूनिवर्सल सोशल इंस्टीट्यूशन है। और क्या ये एस्टेब्लिश की जाती है ह्यूमन के द्वारा, क्यों? सोशल जो आपकी जो सेक्सुअल लाइफ है उसको कंट्रोल और रेगुलेट करने के लिए क्या की जाती है, MARRIAGE जो है आपके वो एस्टेब्लिश की जाती है। It is closely connected with the institution of family. और जो फैमिली अपन ने पढ़ा था एक यूनिट होती है, उससे ये क्या होती है, क्लोजली कनेक्टेड होती है। उसके बाद में अपन देखते हैं कि जो MARRIAGE जो होती है उसके दो एस्पेक्ट होते हैं। दो एस्पेक्ट यानी कि एस्पेक्ट या फिर आप एक क्या मान लो तथ्य या फिर एस्पेक्ट यानी कि उसके दो तरीके होते हैं। MARRIAGE जो होते हैं उसके दो तरीके या फिर एस्पेक्ट को आप हिंदी के अंदर मेनली एस्पेक्ट का मतलब होता है आयाम। तो जो MARRIAGE होती है उसके दो आयाम होते हैं, यानी कि टू एस्पेक्ट्स। MARRIAGE के दो एस्पेक्ट पढ़ रहे हैं अपन। अपन एक MARRIAGE जो है उसको किस किस तरह से समझ सकते हैं, ठीक है। तो एक तो आपका आता है लीगल पॉइंट ऑफ व्यू। क्या? लीगल पॉइंट ऑफ व्यू यानी कि कानूनी तरीके से। कैसे? लीगल का मतलब होता है आप सबको पता है क्या, कानून। तो लीगल पॉइंट ऑफ व्यू का मतलब होता है कि लीगल पॉइंट ऑफ व्यू के तरीके से जो MARRIAGE होती है वो कैसे होती है कि states that MARRIAGE is a contract. Legal point of view जो कानूनी तरीके से अगर अपन देखते हैं तो लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से MARRIAGE किसको बोला जाता है, जो इसके अंदर ये होता है कि ये लीगल पॉइंट ऑफ़ व्यू वाले ये कहते हैं कि MARRIAGE एक तरह का क्या है, एक कॉन्ट्रैक्ट है। क्या है? MARRIAGE एक तरह का कॉन्ट्रैक्ट है, दो लोगों के बीच में क्या है, लाइफ टाइम साथ रहने का एक तरह का क्या है, कॉन्ट्रैक्ट है। आप सबको पता है, अपन बोलते हैं ना, मैंने यार कॉन्ट्रैक्ट साइन कर दिया, अब मेरे को रहना ही पड़ेगा। तो मतलब क्या हो गया कि जो MARRIAGE जो होती है वो आपका एक तरह से क्या है, दो लोगों के बीच में एक लाइफ टाइम का क्या है, कॉन्ट्रैक्ट है। दूसरा अपन देखते हैं रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू। कैसे? रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू का मतलब आपके धार्मिक तरीके से, किससे? धार्मिक तरीके से आप MARRIAGE किसको बोलते हो? तो रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से आप क्या बोलते हो कि states that MARRIAGE is a sacrament. MARRIAGE क्या है? एक सेक्रामेंट, यानी कि दो लोगों के बीच में एक तरह का मतलब सेक्रामेंट, जिस सेक्रीफाइस का मतलब जैसे अपन बोलते हैं कि सेक्रीफाइस कर दिया, तो दो लोगों के बीच में अपनी लाइफ को क्या करते हैं, वो शेयर करते हैं, ठीक है। ये इसका मतलब लीगल पॉइंट ऑफ व्यू वाले क्या बोलते हैं कि ये एक तरह का कॉन्ट्रैक्ट है, और रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से क्या बोलते हैं कि ये एक तरह का क्या है, सेक्रामेंट है, ठीक है। सेक्रामेंट यानी कि दोनों एक दूसरे के साथ वो रहते हैं। उसके बाद में अपन अपना टॉपिक है टाइप ऑफ MARRIAGE, यानी कि जो शादी हो, विवाह के प्रकार। क्या देख रहे हैं अपन अगला पॉइंट, टाइप ऑफ MARRIAGE। क्या टाइप ऑफ MARRIAGE की अपन MARRIAGE कितने कितने प्रकार की होती है। तो सबसे पहले आपकी होती है मोनोगेमी। क्या? मोनोगेमी या फिर एकल, जिसको आप मोनोगेमी, इसको आप हिंदी में अगर लिखो तो मोनोगेमी, मोनोगेमी और इंग्लिश में क्या है, monogamy, M O N O G A M Y. क्या? मोनोगेमी। मोनोगेमी का मतलब क्या होता है? MARRIAGE between one man and one woman, एक आदमी की एक औरत के साथ में शादी होना क्या कहलाता है? मोनोगेमी टाइप की MARRIAGE कहलाता है। इसका मतलब मोनोगेमी का मतलब क्या होता है? जो आप नॉर्मली आप अपन मोस्ट ऑफ अपने इंडिया में मोनोगेमी टाइप की MARRIAGE ही पाई जाती है। मोनोगेमी कैसे? मोनोगेमी का मतलब होता है MARRIAGE बिटवीन, MARRIAGE किस किस के बीच में होती है? One man and one woman, एक आदमी और एक वुमन के, सिर्फ एक आदमी और एक वुमन के बीच में ही MARRIAGE हो रही है, उसको क्या बोलते हो? मोनोगेमी, यानी कि दो लोगों के बीच में शादी हो रही है, इसका मतलब मोनोगेमी।
उसके बाद में आपके आता है पॉलीगेमी और प्लूरल MARRIAGE. पॉलीगेमी का मतलब, पॉलीगेमी क्या, पॉलीगेमी और प्लूरल का मतलब जैसे आपके बहु टाइप, जैसे प्लूरल का मतलब आप जानते हो बहुत सारी प्रकार की, क्या, बहुत सारी प्रकार की MARRIAGE. पॉली प्लूरल का मतलब एक तो क्या हो गया आपके पॉलीगेमी, क्या बोलो बोलो साथ में, कौन से टाइप की है, पॉलीगेमी और प्लूरल MARRIAGE. पॉलीगेमी और प्लूरल MARRIAGE. प्लूरल MARRIAGE का इसका मतलब क्या होता है, ये बहुत सारों के बीच में होती है, ठीक है। बहुत सारों के बीच में कैसे, refers to the MARRIAGE of more than one mate at a given time. More than one का मतलब क्या होता है, एक से ज्यादा मेट का मतलब जो partner at a given time की, एक समय में एक से ज्यादा इंसान के बीच में जो MARRIAGE होती है उसको आप क्या बोलते हो, पॉलीगेमी MARRIAGE के अंदर आते हैं। जैसे आप मोनोगेमी का मतलब क्या होता है, ये एक टाइम के अंदर एक आदमी और एक औरत के बीच में MARRIAGE हो रही है एक टाइम में। पॉलीगेमी क्या होती है कि एक टाइम में एक आदमी या फिर दो औरत के बीच में, दो औरत या फिर एक औरत के बीच में, ऐसी क्या है MARRIAGE होती है एक टाइम में। मोनोगेमी में भी जैसे किसी का अपन मानते हैं, जैसे कोई विधवा हो जाती है, किसी का हस्बैंड खत्म हो जाता है, तो इसके अंदर भी दूसरे के साथ शादी होती है, लेकिन वो एक टाइम में नहीं होती है। ऐसे नहीं है कि एक साथ हो रही है, दूसरे के साथ शादी हो सकती है लेकिन एक बार में एक के साथ ही शादी होगी। इसमें क्या होता है, एक बार में अलग-अलग के साथ, एक से ज्यादा के साथ शादी होगी। किसके अंदर, पॉलीगेमी और प्लूरल MARRIAGE के अंदर more than one mate at a given time, एक टाइम के अंदर एक से ज्यादा के बीच में शादी होगी। It has three forms, और ये क्या होती है, तीन प्रकार की होती है। पॉलीगेमी जो आपकी शादी होती है वो तीन प्रकार की होती है। कैसे कैसे, एक तो आपकी होती है पॉलीगाइनी। क्या, पॉलीगाइनी। पॉलीगाइनी, पॉलीगाइनी का मतलब, गाइनी शब्द आप सबको पता है, गाइनी शब्द अपन कहाँ पे अगर आ जाता है तो वो किससे रिलेटेड होता है, वुमन से रिलेटेड होता है। किससे रिलेटेड होता है, वुमन से रिलेटेड होता है। अपन बोलते हैं ना ये गायनिक डॉक्टर है। गायनिक डॉक्टर का मतलब अपन क्या बोलते हैं, ये लेडीज की डॉक्टर, मतलब ये वुमेन्स की डॉक्टर है।
तो गायनी शब्द इस यहाँ पे क्या जुड़ा हुआ है? पोली का मतलब क्या हो गया? क्या एक से ज़्यादा क्या? एक से ज़्यादा, ठीक है? और गायनी का मतलब क्या हो गया? किससे होता है? वुमन से रिलेटेड होता है। गायनी शब्द अगर कहाँ पे आ गया तो वो किससे रिलेटेड होता है? वुमन से रिलेटेड। तो पोली गायनी क्या है? बहुत एक से ज़्यादा है, क्या है? वुमन है, क्या है? वुमन है। तो पोलीगाइनी का मतलब हुआ कि one husband and two and more, एक हस्बैंड है, हस्बैंड तो एक ही है बेचारा, लेकिन एक से ज्यादा क्या है? एक से ज्यादा वाइफ्स, यानी कि आपके टू और मोर वाइफ्स, दो या दो से ज्यादा क्या है? महिलाएँ हैं या फिर वाइफ है, ठीक है। तो पोली का मतलब बहुत सारी, गायनी का मतलब लेडीज। तो इसके अंदर पोलीगाइनी में क्या होगी? ज्यादा लेडीज होगी, हस्बैंड तो एक ही है बट ये जो लेडीज है वो दो से क्या है? ज्यादा होगी। इनके बीच में अगर शादी होती है तो वो क्या होती है आपकी? पोलीगाइनी। पोलीएंड्री क्या? पोली, यहाँ पे लिख देते हैं, स्पेस नहीं है इसलिए क्या है? पोलीएंड्री क्या है? पोलीएंड्री। पोलीएंड्री का मतलब क्या हो गया? पोली का मतलब मैं आपको बता चुकी हूँ, बहुत सारी, बहुत सारे। और एंड्री वर्ड आप सबको पता है, आप अपन बोलते हैं ना एंड्रोजन हार्मोन, क्या? एंड्रोजन हार्मोन यानी कि मेल के हार्मोन। तो एंड्री वर्ड आपको पता है, अगर andry A N D R Y, andry शब्द जहां भी लगा हुआ है उसका मतलब होता है मेल, क्या? मेल। तो पोली का मतलब बहुत सारे, एंड्री का मतलब मेल, यानी इसके अंदर क्या होंगे? ज्यादा मेल होंगे। तो one wife and two और मोर हस्बैंड की जो वाइफ होती है वो तो एक ही होगी, बट दो से या फिर दो या दो से ज्यादा क्या होंगे आपके हस्बैंड होंगे, एंड्री का मतलब। तो इसका मतलब क्या होता है? पोली एंड्री टाइप की MARRIAGE, ठीक है। अब चलो इतना तो ठीक था, यहाँ पे इन्होंने तो हद ही कर दी, क्या? ग्रुप MARRIAGE। क्या? ग्रुप MARRIAGE मतलब कि ग्रुप का मतलब आप किसको बोलते हो सबको पता है, ग्रुप मतलब एक समूह है, एक ग्रुप। तो ग्रुप MARRIAGE क्या होती है? MARRIAGE of several men to several women, कि मतलब दो से ज्यादा, सपोज that मान लो तीन ही तो आदमी है और तीन ही क्या है? वाइफ है, तीन ही तो हस्बैंड है और तीन ही क्या है?
वाइफ है। तीनों की आपस में क्या है? तीनों की आपस में क्या हो गई? ऐसे नहीं है कि तीन भाई बहनों की साथ में शादी हो रही है, वो तो मोनोगेमी टाइप की ही होगी, उसको तो मोनोगेमी ही बोलोगे। अगर तीनों की, तीनों के साथ शादी हो गई तो उसको आप क्या बोलोगे? ग्रुप MARRIAGE बोलोगे। यानी कि से बहुत सारे तो मेन होते हैं और बहुत सारी क्या होती है, वाइफ होती है। इसका आप देखो एक थोड़ा सा इसको पिक्चर से मैं आपको समझा देती हूँ। देखो कितने अच्छे अच्छे कपल है, मैं आपको दिखा रही हूँ। ये क्या है, ए, सबको दिखाई दे रहा है, इतना पागल कोई भी नहीं हो आपकी। ये क्या है, एक लड़का है और एक लड़की है, मतलब एक ही तो हस्बैंड है और एक ही क्या है, वाइफ है। तो बोलो देखिए इस तरह की MARRIAGE कौन से टाइप की होगी, आप पढ़ चुके हो अभी। बोलो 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 जल्दी बोलो, कौन से टाइप की MARRIAGE होगी, पढ़ चुके हो अभी आप, मोनोगेमी टाइप की MARRIAGE होगी। तो ये कौन सी MARRIAGE होगी आपके, मोनोगेमी प्रकार की MARRIAGE होगी। कौन सी होगी, मोनोगेमी प्रकार की MARRIAGE होगी। एक हस्बैंड और अगर एक वाइफ है तो क्या होगी, मोनोगेमी प्रकार की MARRIAGE होगी। उसके बाद में देखो ये भी आपको अच्छे से दिख रहा होगा, बेचारा हस्बैंड तो एक ही है, दोनों के बीच में आ गया ऐसे कि बचाओ कैसे तैसे तो करके, भाई हमारी क्या गलती है, हम क्या कर सकते हैं, तूने की थी दो दो से शादी, वो पिछले वाले की तरह एक से ही कर लेता तो इतना परेशान ही नहीं होता। अब बोलने का क्या फायदा जब तू कर चुका है इन दो दो से शादी, तो पिछले वाले की तरह एक से ही कर लेता। वो देखो कितना खुश नजर आ रहा था, ऐसे ही दिख रहा है, देखो वो कितना खुश नजर आ रहे हैं ये दोनों। और ये देखो पर क्या है, समय समय की बात होती है। तो ये क्या है, हस्बैंड एक है और वाइफ क्या है, दो है। क्या है, हस्बैंड एक है और दो इसकी वाइफ है। तो ये बताओ कौन से प्रकार की MARRIAGE होगी, बोलो जल्दी बोलो, पढ़ चुके हो आप पीछे, आपको आता है कि कौन से प्रकार की MARRIAGE होगी, बता दिया है मैंने, पहले नहीं पूछा था आपसे कि इसको क्या बोलोगे, अब पढ़ाने के बाद पूछ रही हूँ, बोलो। तो ये कौन से टाइप की MARRIAGE होगी, ये आपके पोली, बोलो पोलीगाइनी, ये क्या होगी, पोलीगाइनी प्रकार की MARRIAGE होगी, यानी गाइनी मतलब कि लेडीज ज्यादा है, ठीक है। उसके बाद में इधर देखो और ही ज्यादा हद हो गई, क्या हो गई भाई, वाइफ तो बेचारी एक ही है, लेकिन देखो फिर भी देखो लड़, आप देखो लड़के पीछे अगर लड़का एक था तो वो ज्यादा परेशान था, अब यहाँ से समझ में आ गया होगा कि लेडीज़ क्या करती है, ज़्यादा परेशान करती है। ये इतने हस्बैंड है, ये एक वाइफ है, लेकिन ये सारे के सारे खुश है। उधर वो हस्बैंड एक था, वाइफ दो थी, तो वो कितने परेशान हो रहे थे। यानी कि समझ में आ रहा है कि लेडीज़ ही क्या करती है, ज़्यादा परेशान करती है। वो पीछे दो लेडीज़ थी तो उसका बेचारे का मुँह ऐसे छोटा सा हो रखा था। यहाँ पे वो ये लेडीज़ एक है, लेकिन इसको सब हस्बैंड ज़्यादा है, लेकिन फिर भी देखो ये खुश है। कैसे? क्योंकि ये देखो सब मिलके इसको कितना खुश रख रखे है, खुश रख रहे हैं। तो अब ये तो मज़ाक की बात है, अब ये नहीं सोचना है कि बहुत सारे हस्बैंड होने चाहिए। ज़्यादा मोनोगेमी टाइप की अपने इंडिया में MARRIAGE चलती है, और मोनोगेमी टाइप की MARRIAGE क्या होती है, सक्सेस होती है या फिर अच्छी तरीके अच्छी होती है मान के चलो। आपको इधर ये क्या है, पाश्चात्य संस्कृति की तरह कि यहाँ पे एक से ज़्यादा हस्बैंड रखने वाला और वो सिस्टम नहीं करना है कि अब कहीं आप बोलने लग जाओ कि एक से ज़्यादा हस्बैंड होंगे तो सारे मिलके क्या है, हस्बैंड भी ज़्यादा खुश रहेंगे और वाइफ भी ज़्यादा खुश रहेगी, तो क्या है एक से ज़्यादा हस्बैंड होंगे तो ज़्यादा खुश रहेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। जो अपनी जो धार्मिक संस्कृति या फिर अपना धर्म जिस चीज़ के लिए बोलता है वो अपने लिए क्या होता है, बेटर ही होता है, ठीक है। ये मजाक की बात होती है, देखो कितने सारे खुश हो रहे हैं। तो ये कौन से टाइप की MARRIAGE है बताओ, देखिए बोलो कौन से टाइप की MARRIAGE है ये आपके पॉली एंड्री। कौन से टाइप की MARRIAGE है? पॉली एंड्री, यानी कि जो मेन है यानी कि मेल है वो एक से ज्यादा है और फीमेल क्या है वो एक ही है। तो ये कौन से प्रकार की MARRIAGE हो गई? पॉली एंड्री टाइप की MARRIAGE हो गई, यानी कि ज्यादा हस्बैंड है और वाइफ एक है, ठीक है। इधर देखो, इधर तो बहुत ही ज्यादा घमासान हो गया। कैसे? इधर तो देखो बहुत ही ज्यादा कैसे हो गया। देखो ये यहाँ पे कितने सारे लड़के हैं, बहुत सारे मेल है और बहुत सारी फीमेल है, लेकिन ऐसे नहीं है इनकी अलग-अलग शादी हो रही है। इसका गठजोड़ा इससे बंधा हुआ है, इसका इससे भी बंधा हुआ है, इससे भी बंधा हुआ है, इससे भी बंधा हुआ है। इन्हों तो, इन्होंने तो एक ऐसे ऐसे सही कर लिया। तो ये कौन से टाइप की MARRIAGE हो गई बोलो? देखिए ये आपके हो गई ग्रुप MARRIAGE। ये कौन सी MARRIAGE हो गई? ग्रुप MARRIAGE। तो बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी आपको MARRIAGE। तो सबसे पहले अपन ने क्या देखा था कि MARRIAGE क्या होती है। इसके अंदर सबसे पहले अपन ने देखा था कि MARRIAGE जो होती है वो एक क्या है, यूनिवर्सल सोशल इंस्टीट्यूशन है। क्या है? यूनिवर्सल सोशल इंस्टीट्यूशन, यानी कि एक क्या है, सार्वभौमिक सोशल इंस्टीट्यूशन होती है MARRIAGE. और क्या देखा था अपन ने कि जो ये क्या है, it is establish by the human society. ये ह्यूमन जो सोसाइटी होती है उसके द्वारा अपनी सेक्सुअल लाइफ को रेगुलेट और कंट्रोल करने के लिए क्या की जाती है, MARRIAGE की जाती है। उसके बाद में अपन ने MARRIAGE के दो एस्पेक्ट देखे थे, एक तो लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से और दूसरा अपन ने कैसे देखा था रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से। लीगल पॉइंट ऑफ व्यू यानी कि कानूनी तरीके से आप MARRIAGE किसको बोलते हो कि ये दो लोगों के बीच में एक तरह का क्या है, कॉन्ट्रैक्ट है। और रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है कि ये एक तरह का क्या है, सेक्रामेंट है। उसके बाद में अपन ने पढ़ा था, टाइप पढ़ा था, उसके अंदर अपन ने देखा था मोनोगेमी MARRIAGE। कौन सी MARRIAGE? अब बोलो, साथ साथ में पढ़ चुके हो आप, बोलो फटाफट कौन सी टाइप की MARRIAGE, बोलो जल्दी से। मोनोगेमी। मोनोगेमी के अंदर क्या होता है, एक ही तो आदमी होता है और एक ही क्या होती है, वाइफ होती है। जैसे ये कौन से टाइप की MARRIAGE है आपकी, मोनोगेमी टाइप की MARRIAGE है। उसके बाद में अपन ने क्या देखा था, पोली, क्या देखा था अपन ने, पोलीगेमी और प्लूरल MARRIAGE। कौन सी MARRIAGE? पोलीगेमी और प्लूरल MARRIAGE। इसके अंदर क्या होती है, या तो एक, एक या एक से ज्यादा के बीच में क्या होती है, शादी होती है। इसके बाद में अपन ने देखा था तीन टाइप की पोलोगेमी टाइप की MARRIAGE होती है। कौन कौन सी? एक आपकी होती है पोलीगाइनी। बोलो कौन सी होती है? पोलीगाइनी। पोलीगाइनी का मतलब एक हस्बैंड होगा और वाइफ कितनी होंगी, दो या दो से ज्यादा क्या होंगी, वाइफ होंगी। जैसे पुराने राजा महाराजा के टाइम पे चलता था पोलीगाइनी वाला सिस्टम। एक क्या है आपके पोलीएंड्री, यानी कि वाइफ एक होगी और हस्बैंड क्या है, ये आपका पोलीगाइनी हो, ये आपकी पोलीगाइनी MARRIAGE हो गई, हस्बैंड एक है और वाइफ एक से ज्यादा है। और ये आपकी पोलीएंड्री टाइप की MARRIAGE हो गई, वाइफ एक है और हस्बैंड एक से ज्यादा है। और ये आपकी क्या हो गई, ग्रुप MARRIAGE हो गई। तो thanks to all of you. आज की क्लास में अपन जो है वो इतना ही पढ़ेंगे। आई थिंक सो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। Thank you.